दोस्तों, एक तरफ आप देख रहे हैं Royal Enfield Classic 350 का सिग्नल्स एडिशन और जो कलर थीम है वो है डिजर्ट सैंड, और जो दूसरी तरफ आप देख रहे हैं ये 2024 का सबसे लेटेस्ट मॉडल है जिसमें कई सारे अपडेट्स हो चुके हैं और जिसका नाम है Commando Sand. अब देखिए दोनों ही क्लासिक 350 हैं और दोनों के कलर थीम अब चेंज हो चुके हैं, लेकिन दुख की बात यह है कि जो डिजर्ट सैंड है ये मुझे बहुत पसंद थी। अभी क्या है कि अगर शोरूम पे इसका स्टॉक है तो आप ले सकते हैं, अदरवाइज़ उनके पास भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है शोरूम के पास। वो कह रहे हैं, कोई लोग कह रहे हैं कि डिसकंटिन्यू हो गई है, कोई लोग कह रहे हैं कि भैया देखो शायद हो सकता है कि अगर ये वाली ज़्यादा ना पसंद करें तो दोबारा उसे रीलॉन्च कर सकते हैं। तो यार तकलीफ़ तो है क्योंकि मुझे वो वाली पसंद थी। खैर ये वाली भी बहुत लोगों को पसंद आ रही है जो अभी आप राइट साइड में देख रहे हैं, जिसमें पूरा आर्मी जैसा थीम दे रखा है कंपनी ने और इनकी कीमत भी बढ़ाई है। तो इस वीडियो के पीछे जो मेरा उद्देश्य है बस ये है कि मैं अपने भाइयों से ये चीज़ जानना चाहता हूँ कि वाकई में आप बताइएगा कि इन दोनों में कौन सी ज़्यादा पसंद आ रही है। मैं इनका कंपैरिजन आपको करके दिखाता हूँ कि दोनों में मेन डिफरेंस क्या है, कंपनी ने क्या तब्दीली करी है। सबसे पहले तो कीमत आप जान लीजिए कि इनकी कीमत में लगभग देखा जाए तो सात हज़ार का फ़र्क हुआ है। जो सिग्नल्स डिजर्ट सैंड आती थी उसकी एक्स शोरूम प्राइस दो लाख नौ हज़ार थी 2023 के लास्ट में भी और 2024 के स्टार्टिंग में भी। लेकिन अभी हाल में जो ये कमांडो सैंड आई है इसकी एक्स शोरूम प्राइस हो चुकी है दो लाख सोलह हज़ार रुपये, यानी कि सात हज़ार रुपये कीमत कंपनी ने बढ़ाई है। अब सात हज़ार अगर कीमत कंपनी ने बढ़ाई है तो उसमें हमें मिल क्या रहा है, चलिए वो हम बता दे रहे हैं। सबसे पहली चीज़ जो आपको मिलेगी मेन हेडलाइट देख लीजिए, जो कि फुली एलईडी हो चुका है। फुली एलईडी हेडलाइट आपको मिल रही है, लेकिन पुरानी वाली में देखिए उसमें आपको हेलोजन बल्ब मिल रहा था। अब मैं अगर यकीनन अपनी बात बताऊं तो ठीक है, मुझे भी एलईडी पसंद है, लेकिन दूसरे तरीके से आप भी ये चीज़ समझ पाएंगे। आप में से ही कुछ भाई लोग आके कमेंट करेंगे कि भाई जो पुराना वाला जो हेलोजन बल्ब होता है ना उसकी बात ही अलग होती है, क्योंकि धुंध में कोहरे में हेलोजन बल्ब थोड़ा सा बेहतर काम करता है एलईडी की अपेक्षा। ठीक है, ये बात कितनी हद तक सही है ये आप कमेंट में हमें बताएं। ठीक है, दूसरा चेंज मैं आपको बता दूं कि इस नई वाली में आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट की सुविधा मिलती है। आप अपने चलती ही बाइक पे अपने फ़ोन वगैरह को चार्ज कर सकते हैं। लेकिन ये पुरानी वाली जो है सिग्नल्स एडिशन डिजर्ट सैंड, इसमें ये सुविधा नहीं थी। ये दो चेंजेस मैंने आपको ऐसे बताए हैं जो आप अपनी आंखों से सामने से ही देख लेंगे। अब अगर छोटे-छोटे चेंजेस की मैं बात करूंगा तो उससे कोई खास फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। ठीक है, अब मुझे क्या लगता है कि कंपनी ने हो सकता है कि ये सोचा होगा कि डिजर्ट सैंड पिछले कई सालों से चल रहा है तो इसमें ऐसी तब्दीली करते हैं कि इसमें आर्मी वाला कुछ थीम लेकर आते हैं जिससे लोगों को और पसंद आए। तो ऐसा ही कुछ मेरे को लग रहा है कि शायद सेंस कंपनी ने ऐसा ही कुछ लगाया है। अदरवाइज़ जो है दोनों का कंपैरिजन बस इतना ही है, इससे ज़्यादा नहीं है। सात हज़ार कीमत बढ़ चुकी है, आप इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। और हो सकता है कि सिग्नल एडिशंस कंपनी दोबारा रीलॉन्च कर सकती है बिना किसी सूचना दिए, अगर ये वाला मॉडल ये वाला कलर थीम अगर नहीं बिकता है उनका तो ठीक है। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो एडजस्टेबल लीवर आता है, जो नया चेंज है क्लासिक 350 में, वो इस वाले में नहीं मिलेगा। साथ ही साथ जो इसके साइड इंडिकेटर्स हैं वो भी आपको एलईडी नहीं मिलेंगे इस वाले में, कमांडो सैंड में। अगर आप ऊपर इसके जाते हैं, जैसे अगर उसमें चले गए आप, जो आती है ब्लैक कलर की स्टील्थ ब्लैक, उसमें आपको देखेंगे तो साइड इंडिकेटर भी आपको ब्लैक थीम सॉरी एलईडी में मिलेगा। साथ ही साथ उसमें आपको ट्रिपर नेविगेशन भी मिलता है, मतलब मीटर कंसोल के बगल में एक छोटा सा गोल सा कंसोल लगा रहता है, उस कंसोल से आप ब्लूटूथ के माध्यम से अपने फ़ोन वगैरह को कनेक्ट भी कर सकते हैं। तो ये चीज़ फ़ायदा उसमें मिल जाता है, जो कि आपको इस वाले में नहीं मिलेगा, लेकिन उनकी कीमत भी इससे ज़्यादा है। तो अब बताइएगा कमेंट करके आप कि आपको दोनों में कौन सी अच्छी लग रही है। मेरा काम था कि मैंने आपको दिखाया और बताया।